Hello dear student, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है लॉस्ट स्प्रिंग, ठीक है। लॉस्ट स्प्रिंग यानी पसंद होना, ठीक है, लेकिन इसमें कहानी कुछ और है, स्टोरी ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड, ठीक है, मतलब बच्चों के बचपन चुरा लेने वाली कहानी बोल सकते हैं इसे, ठीक है। तो जैसे कि आइए स्टोरी स्टार्ट करते हैं, ठीक है। साहेब ढाका के एक प्रवासी परिवार का बेटा एक कचरा बीनने वाला है, ठीक है। साहेब ढाका यानी जो बांग्लादेश की राजधानी है, ठीक है, उसमें एक प्रवासी परिवार का बेटा एक कचरा बीनने वाला है जो दिल्ली की परिधि में सीमापुरी में रहता है और अपनी आजीविका कमाने के लिए यानी अपना खर्च खर्च चलाने के लिए कचरे के ढेर में नंगे पाँव घूमता है। साहेब जैसे बच्चों के लिए कचरे का ढेर सोने की खान के समान है। ऐसे हजारों बच्चे सीमापुरी में अपने परिवार के साथ घूमते हैं, वे झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं, यहाँ तक कि पानी और स्वच्छता जैसी बुनियादी सुविधाएँ भी नहीं हैं उनके पास। ये परिवार बेहद बहुत गरीब गरीबी में जीवन यापन करते हैं। बच्चों के पास कूड़ा बीनने के अलावा और कुछ नहीं है, जिससे वे कम से कम कम आ, खाने के लिए कुछ तो कमा लेते हैं। बच्चों के लिए कूड़ा करकट जीवित रहने का साधन है, लेकिन इन बच्चों के लिए यह एक जादुई अक्षर है। बेहतर कमाई के लिए साहेब एक चाय की दुकान पर काम करना शुरू करते हैं, ठीक है। साहेब यानी जो आ, हमारी इस स्टोरी का बोल सकते हैं, जो इस जिसके ऊपर स्टोरी बोली जा रही है, ठीक है, जहाँ उन्हें हर महीने आठ सौ रुपये दिए जाते हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि इसके बाद वह अपनी लापरवाही खो देता है, वह किसी और के लिए काम करता है और और अब उसका अपना मालिक नहीं है। पहचान का वह नुकसान को अपने कोमल कंधों पर भारी पड़ता है। अनीस जंग फिर एक अन्य युवा लड़के मुकेश के बारे में बताते हैं। अनीस जंग कौन? जिसने ये स्टोरी लिखी है, ठीक है। एक युवा लड़का मुकेश के बारे में बताते हैं जो अपना स्वामी बनना चाहता है, मतलब खुद अपना मालिक बनना चाहता है। वह फिरोजाबाद के कांच उद्योग का एक लड़का है, ठीक है, जहाँ कांच वाँच काटी जाती है, कांच बनती है, ठीक है, वहाँ का। और एक पारिवारिक परंपरा के रूप में, में उसने हमेशा कांच की चूड़ी कारखाने में काम किया है, मतलब उसकी परंपरा यानी परंपरा से चलता आ रहा है, ठीक है, कांच की चूड़, कांच के कारखाने में या चूड़ी कारखाने में काम करना। यहाँ बच्चे भट्टियों के पास इतने उच्च तापमान में काम करते हैं कि वे भिन्न स्वस्थ खतरों के संपर्क में आते हैं, यहाँ तक कि उनकी आंखों की रोशनी भी चली जाती है। फिरोजाबाद के अन्य परिवारों की तरह मुकेश का परिवार भी गरीब का शिकार है। उसके पिता अंधे हैं और वे एक छोटे छोटे से आधे अधूरे मजदूर, ठीक है, आधे अधूरे मकान में रहते हैं। फिर फिरोजाबाद के इन लोगों का साहूकार, बिचौलिए, पुलिसकर्मी, नौकरशाहों और राजनेताओं द्वारा शोषण किया जाता है। लेकिन मुकेश अलग और आत्मविश्वासी है, वह मोटर मैकेनिक बनना चाहता है।
बनना चाहता है। उसके बाद।